आकाशवाणी मुंबई प्रस्तुत कर रहा है नाटक कालजयी। मूल लेखक शंकर शेष, रेडियो नाट्य रूपांतर किया है सुधा शेष ने और प्रस्तुति tanuja kande की है। तो लीजिए सुनिए नाटक कालजयी।
मृत्युंजय, ये संगीत सुन रहे हो ना? कितना घटिया है, कितना घिसा पिटा है। सैकड़ों वर्षों से यही सुन रहा हूं मैं।
महाराज, आपके स्वागत की यही परंपरा है।
लेकिन ये संगीत बदलना होगा मृत्युंजय, गायक बदलने होंगे।
महाराज, कितने गायक बदले हैं, कितने मर गए हैं, पर मात्र गायक के बदलने से क्या होता है? सैकड़ों वर्षों से श्रोता तो एक ही है। जब दोनों बदलेंगे तभी अभिव्यक्ति बदलेगी। गायक तो राजा को खुश करने के लिए गाता है। संदर्भ बदलने से ही जीवन को नई दिशाएं मिलती हैं।
चाहे जो हो, सेनापति हस्तदंत से कहता हूं कि इन गायकों को देश निकाला दो, देश को संगीत विहीन कर दो, इसी से परंपरा टूटेगी। यदि संगीत आत्मा की भूख है तो कुछ वर्षों बाद लोग गाएंगे, कुछ नया गाएंगे जो इस संगीत स्वर की साधना पद्धति से अच्छा होगा। वही मदिरा, वही सुंदरी, वही लोक। मैं ऊब गया हूं, कुछ नया होना चाहिए मृत्युंजय, कुछ नया होना चाहिए।
महाराज की जय हो। एक कपाल विशेषज्ञ आपके दर्शन करना चाहता है।
कपाल विशेषज्ञ, क्या यही उसका नाम है? क्या करता है वो?
उसका नाम कपालदर्शी है महाराज। उसका दावा है कि वह खोपड़ी देखकर मनुष्य का स्वभाव बता सकता है।
महाराज, मरने के बाद स्वभाव जानने से क्या लाभ?
चाहे जो हो, बात कुछ नहीं है, हम मिलना चाहेंगे।
महाराज, कारावास के मुख्य अधिकारी जानना चाहते हैं कि विद्रोह करने वाले जो 200 नागरिक पकड़े गए हैं उनका क्या किया जाए।
उन्हें मेरे भूखे चीतों और भेड़ियों को खिला दिया जाए।
महाराज, उनमें 50 स्त्रियां हैं, उन्हें।
स्त्रियां <laughs> मेरे सैनिकों को सौंप दो, वो भी तो चीतों और भेड़ियों की तरह भूखे हैं बेचारे। जाओ, जाकर कह दो।
महामंत्री शीलभद्र आ रहे हैं महाराज।
महाराज की जय हो।
आइए महामंत्री। कपालदर्शी,
कपालदर्शी आ रहा है महाराज, बिल्कुल कापालिक लगता है। आपके लिए खास खोपड़ियों का चुनाव कर रहा है। सभी कुछ बड़ा विचित्र है उसका।
इतनी सारी खोपड़ियां, ये सब मिली कहां आपको?
ये तो कुछ नहीं, पिछले 30 वर्षों में 20,000 खोपड़ियों का परीक्षण कर चुका हूं। और महाराज, मुझे बताते हुए गर्व होता है कि आपके राज में खोपड़ियों की कोई कमी नहीं। खोपड़ियों की जितनी विविधता आपके राज्य में है, शायद ही कहीं है।
कापालिक,
कापालिक नहीं महाराज, कपालदर्शी। मैं सत्य कहता हूं महाराज के।
ठीक है, ठीक है कपालदर्शी, अब भूमिका छोड़कर वो पद्धति बताओ जिसके आधार पर खोपड़ी देखकर तुम मनुष्य का स्वभाव बताते हो।
तो देखिए, ये खोपड़ी और ये सींक, इसे मैं एक कान में डालता हूं। ये देखिए, ये दूसरे कान से निकल गई। बताइए, ये आदमी कैसा रहा होगा?
कोई साधु सन्यासी रहा होगा।
क्या कहा, साधु सन्यासी? नहीं महाराज, आपका अनुमान गलत है। ये खोपड़ी एक बड़े शासकीय अधिकारी की है। ऐसा अधिकारी जो जनता के दुख दर्द एक कान से सुनता है और दूसरे से निकाल देता है। मुझे ये बताते हुए गर्व होता है कि ये खोपड़ी मुझे आपके राज में ही मिली है। आप ये देखिए।
देखिए महाराज, देखिए, सीख गले से निकल रही है। ये आदमी निश्चित ही गंभीर स्वभाव का होगा।
बिल्कुल ठीक पहचाना महामंत्री। अब बताइए महाराज, ये काम क्या करता होगा?
ये जासूस होगा।
अरे नहीं महाराज, ये खोपड़ी एक उद्योगपति की है जिसके पेट में सब समा जाता था।
और ये खोपड़ी किसकी है?
अभी बताता हूं वैद्यराज जी। ये देखिए, सीख डाली, कहीं से नहीं निकली, दिमाग की ओर चली गई। 20,000 खोपड़ियों में यही एक खोपड़ी ऐसी है।
ये जरूर किसी बुद्धिमान की खोपड़ी है।
ये आदमी बुद्धिमान नहीं, परम बुद्धिमान था। ये खोपड़ी एक षड्यंत्रकारी की खोपड़ी है। ऐसा षड्यंत्रकारी जिसने राजाओं का राज पलट दिया, अनेक सत्ताओं को समाप्त कर कई सत्ताओं को समाप्त कर दिया।
कपालदर्शी, ये खोपड़ी तुम्हें कहां मिली?
महाराज, ये मुझे देश के राजमहल के पास मिली। इस तरह की खोपड़ियां सत्ता केंद्र के इर्द गिर्द ही मिलती हैं। ऐसा व्यक्ति मित्र लगता है पर शत्रु होता है।
महाराज, प्रत्येक राजा को ऐसे व्यक्ति से सावधान रहना चाहिए।
तुम ठीक कहते हो कपालदर्शी। मेरे राज्य में भी इन दिनों इस तरह की खोपड़ियों की संख्या बढ़ गई है। षड्यंत्र, सत्ता पलटने के प्रयत्न, विद्रोह, क्या नहीं हो रहा है। कपालदर्शी, मैं तुम्हारी कला देखकर प्रसन्न हुआ। मैं चाहता हूं कि तुम इस बात का पता लगाओ कि किस प्रकार के आदमी में ऐसी खोपड़ी हो सकती है। मैं तुम्हें शासकीय अनुदान दूंगा, जितनी खोपड़ियां मांगो उतनी अध्ययन के लिए दूंगा।
मैं आपकी कृपा के लिए आभारी हूं। महाराज, हम जैसे वैज्ञानिक बिना राजस्व के काम नहीं कर सकते, तो आज्ञा दें।
महामंत्री, कपालदर्शी के लिए धन की व्यवस्था करवा दीजिए।
महाराज, जो आज्ञा महाराज।
मृत्युंजय, याद है ना तुम्हें, कल भी हम दोनों पर प्राणघाती हमला हुआ था।
जी महाराज, कल का हमला अचानक और भयानक था।
आए दिन ऐसा बहुत होने लगा है। लोग अपनी दाल रोटी खाकर चुपचाप क्यों नहीं पड़ते? मृत्युंजय, पूर्वांचल के लोग मेरे खून के प्यासे हो रहे हैं।
आचार्य, अब हमारी धैर्य की सीमा समाप्त हो रही है।
शांत रहो सत्यकेतु,
कैसे शांत रहूं आचार्य? हमने विजय केतु और न्याय केतु जैसे वीरों को खो दिया है। आज तक सैकड़ों साथियों को खो दिया है। कब तक ये चलेगा आचार्य?
अनंत काल तक तानाशाही और प्रजातंत्र का युद्ध है ये। एक और अनेक का क्रम चलता ही रहेगा सत्यकेतु।
हम पिछले 25 वर्षों से यह लड़ाई लड़ रहे हैं, पर कालजयी के अत्याचार बढ़ते ही जा रहे हैं।
तुम्हें अभी कालजयी का अत्याचारी स्वभाव मालूम नहीं है। धर्म के नाम पर देश को युद्ध की प्रचंड अग्नि में झोंक सकता है। हम पर तो उसकी दृष्टि और भी डरावनी है। उसे डर है कि सत्ता पूर्वांचल में चली जाएगी।
आचार्य, कालजयी को हमारे श्रम और कमाई पर विलास करने की आदत हो गई है। वह हमें न्याय देने को तैयार नहीं है, केवल अत्याचार करता रहता है।
सत्यकेतु, मैंने सुना है वैदराज मृत्युंजय कालजयी को चिर यौवन की औषधि देता है, इसलिए 150 वर्ष से अधिक होने पर भी वो युवा है। जब तक हमें ये रहस्य पता नहीं लगेगा कि मृत्युंजय कब कालजयी को औषधि देता है, तब तक हम उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकते। इस रहस्य का पता लगाना आवश्यक है।
शीलभद्र को कोई सफलता नहीं मिली।
वो प्रयत्न कर रहा है, लेकिन अभी तक वो विश्वास नहीं पा सका है।
मुझे विश्वास है पूरबी निश्चित कुछ करेगी।
आचार्य, मुझे लगता है जनक क्रांति करनी चाहिए। लाखों लोग क्रांति के लिए हथियार लेकर खड़े हैं।
अभी नहीं। मान लो हमने क्रांति कर दी और कालजयी ने उसे कुचल दिया तो वो अमानुषिक अत्याचारों का चक्र चलाएगा, निहत्थे लोगों को मौत के घाट उतारेगा, स्त्रियों पर बलात्कार करवाएगा, लोगों का मनोबल टूट जाएगा। इसलिए कालजयी की हत्या का ही प्रयत्न किया जाना चाहिए।
आचार्य प्रणाम।
आयुष्मान भव।
कालजयी की हत्या करना असंभव है आचार्य। सैनिक और अधिकारी उसे चाहते हैं, वे कोई भी प्रताड़ना करने के लिए राजी नहीं हैं।
शीलभद्र, क्या कोई ऐसे अत्याचारी राजा पर प्रेम कर सकता है?
लोगों की स्वार्थ सिद्धि होती है, तब वे प्रेम क्यों न करें।
प्रणाम आचार्य।
प्रणाम। तुम आ गई पूर्वी, हम तुम्हारी ही प्रतीक्षा कर रहे थे।
पूर्वी, मैं नहीं सोचता था कि तुम इतना कठोर निर्मम आचरण कर सकती हो। तुम्हें न्यायकेतु और विजयकेतु को मारते समय कुछ नहीं लगा?
लगा क्यों नहीं? लगा कि मैं अपना सिर काट रही हूँ।
पर तुमने स्वयं वध क्यों किया?
कालजयी का विश्वास पाने के लिए आवश्यक था। इसी कठोर कर्म के कारण आज मैं न केवल रानी हूँ पर सही मायने में उसकी पत्नी हूँ।
मुझे लगता था कि तुम भी कालजयी के आकर्षण का शिकार होगी।
सच कहूँ, मेरे सामने आदर्श न होता तो मैं भी उसकी मोहपाश में बन जाती। उसके क्रूर स्वभाव में रसिकता की धार है। उसका पौरुष, उसका स्वभाव किसी भी स्त्री को मोह सकता है। मैंने न्याय केतु का वध किया कि शायद मुझ में उसकी कल्पना की स्त्री मिल जाए।
तब तुम उसे प्रजातंत्र की महत्ता क्यों नहीं बताती? सब उल्टा उल्टा क्यों बताती हो?
इसलिए कि मुझे कालजयी की मृत्यु का रहस्य जानने का काम सौंपा गया है। उसे जानने के लिए मैं नीति अनीति का हर काम करूंगी,
और मैं भी पूर्वी की सलाह से उसे एक ही बात कहता हूं कि जनता को झूठा आश्वासन दीजिए कि आप निर्वाचन करा रहे हैं। वो धूर्त है। बार बार कहने पर जब वो थोड़ा झुकने लगता है तब पूर्वी विरोध करती है।
क्यों?
ताकि मैं उसका विश्वास पा सकूं। मेरी योजना अनुसार हम में से कोई भी कालजयी की हत्या का प्रयत्न करे, वो पकड़ा जाएगा। जब प्राण दंड सुना रहा होगा तब चारों ओर से लोग उसे घेर लेंगे। लोगों के हाथों में हथियार होंगे, मशालें होंगी, सब एक स्वर में प्रजातंत्र की मांग करेंगे। हो सके तो कुछ सैनिकों की हत्या की जाए, धमकी दी जाए कि निर्वाचन नहीं हुए तो सब अस्त व्यस्त हो जाएगा।
बहुत विचित्र समाचार है आचार्य।
विचित्र समाचार।
मृत्युंजय ने एक नए राजनीतिक दल का संगठन किया है।
क्या दोनों मित्रों में फूट हो गई?
इसका अर्थ है KALJAYEE ने कोई भूत चाल खेली है। आज तक जनता का समर्थन हमारे दल को था। वो दूसरा राजनीतिक दल बनाकर जनता में फूट डालना चाहता है।
दल की स्थापना करके मृत्युंजय किराए के 200 टट्टुओं का मोर्चा लेकर राजमहल की ओर गया है। उसने बताया कि उसने पद त्याग किया है। उसने सार्वजनिक रूप से KALJAYEE की भर्त्सना की, मजदूरों को वेतन अधिक देने की तथा किसानों को अधिक सुविधाएं देने की मांग की। इतना ही नहीं तो जनता को सुरक्षा देने के लिए एक विशाल सेना उसने पूर्वांचल को भेजी है। उसका सेनापति है आदमी की खाल में छिपा भेड़िया, यानी काल विक्रम।
घबराने की कोई बात नहीं। अब एक और चुनौती हमें स्वीकारनी होगी। लोगों को समझाना होगा कि वे KALJAYEE की इस चाल से सावधान रहें। पूर्वी।
जी आचार्य।
तुम मृत्युंजय से KALJAYEE की औषधि का पता लगाओ।
मेरे लिए क्या आदेश है आचार्य?
तुम मृत्युंजय के दल में शामिल हो जाओ। तुम्हारे चेहरे की बनावट कुछ ऐसी है कि विश्वास करने को मन करता है।
और मेरे लिए क्या आदेश है आचार्य?
तुम KALJAYEE की हत्या करने का प्रयत्न करोगे।
और मैं?
तुम सत्यकेतु के साथ रहो।
हम सब प्रस्तुत हैं आचार्य।
याद रखो, इतिहास स्वर्णिम नहीं होता, वो सदैव रक्तिम होता है। जो पीढ़ी वर्तमान में जितना कष्ट करती है, जितना खून बहाती है, वही भावी उजले इतिहास की भूमिका लिखती है। स्वतंत्रता और प्रजातंत्र के लिए अपना मस्तक अपने हाथों में लेकर चलने वाले वीरों को मैं प्रतिज्ञा का आह्वान देता हूँ। आज हम सब मिलकर प्रतिज्ञा करते हैं कि
जब तक शरीर में रक्त की एक बूंद भी रहेगी, हम ध्येय सिद्धि के लिए प्रयत्नरत रहेंगे। अत्याचार और नृशंसता के विरोध में प्राण न्यौछावर कर देंगे।
नहीं महारानी, मैं आपका कहना नहीं मान सकता।
फिर महारानी, कितनी बार कहा है पूर्वी कहो। आप पूर्वी नहीं कहोगे तो मैं नहीं बोलूंगी।
ये खेल बहुत आत्मघाती सिद्ध होगा महारानी। नहीं नहीं पूर्वी, स्त्री के संबंध में जो मेरी धारणाएं थीं वो सारी तुमने बदल दी हैं। KALJAYEE के कमरे में तुम ऐसी बातें कैसे कर सकती हो? तुम्हारी सारी व्यवस्था के बावजूद KALJAYEE आ जाए तो?
मुझे चिंता नहीं। अपने प्रिय व्यक्ति के लिए अगर मृत्यु आ जाए तो उससे बढ़कर और क्या सौभाग्य होगा। और देखो KALJAYEE कितना क्रूर है, ये बार बार बताने की आवश्यकता नहीं है। वो मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकता, क्योंकि उसका अस्तित्व तुम्हारी मुट्ठी में है। इसलिए मुझे उससे बिल्कुल डर नहीं लगता।
एक बात कहो, KALJAYEE को यदि तुमने औषधि नहीं दी तो
परिणाम भयंकर होंगे। KALJAYEE की मृत्यु हो जाएगी।
मैं उसकी मृत्यु नहीं चाहती, उसका जीवन चाहती हूँ। <laughs> तुम मुझे चिरयौवन वाली औषधि क्यों नहीं देते? मैं जानती हूँ, मैं पहली बार KALJAYEE के पास आई थी तब से तुम मुझे चाहते हो, है ना?
<laughs> मान गया, मनुष्य के अंतःकरण में तुम्हारी पैठ अच्छी है।
<laughs>
तुम में कुछ विलक्षण है। मुझ जैसा व्यक्ति भी तुम्हारे मोह से बच ना सका। पूर्वी, मैं भले ही वैद्यराज हूं, पर मेरा उपचार तुम्हारे पास है।
मुझे चिरयौवन की औषधि दोगे ना?
हमें सावधान रहना चाहिए। यदि KALJAYEE के मन में आशंका की रेखा भी उभर आई तो वो तुम्हें कुत्तों से नचवा देगा।
अनर्थ हो गया महारानी, अनर्थ हो गया। महाराज अचानक वापस आ गए।
आपको बहुमत मिलना ही चाहिए वैद्यराज।
महाराज, आप?
क्यों? मुझे देखकर आश्चर्य हो रहा है, पर क्या करूं, हालत इतनी विकट हो गई है कि मुझे वापस लौटना पड़ा। पूर्वांचल में असंतोष बढ़ गया है। पूर्वी, तुमने वहां जासूस भेजकर अच्छा किया। उन्होंने जो अत्याचार किए हैं उससे मैं भी चिंतित हो गया हूं। लगता है अब राजनीति में पुराने तरीके नहीं चलेंगे। मुझे भयंकर विद्रोह का सामना करना पड़ेगा। कोई है?
आज्ञा महाराज।
सेनापति हस्तीदंत को कहो कि वो तुरंत हाजिर हो।
जो आज्ञा।
आपका विचार क्या है महाराज?
मैं प्रजातंत्र का नाटक करना चाहता हूं।
नाटक? परंतु प्रत्येक नाटक का अंत होता है महाराज।
आपके आदेशानुसार मेरे दल का संगठन हो चुका है। पश्चिमांचल में हमारे दल को अच्छा समर्थन मिल चुका है।
आप एक मोर्चा लेकर राजमहल की ओर आइए, निर्वाचन की मांग कीजिए। दूसरे दल का मोर्चा राजमहल पहुंच गया होगा। उसके प्रत्येक व्यक्ति ने मरने मारने की शपथ ली है। वे प्रजातंत्र की मांग करेंगे, आप भी करिए। जाइए, तुरंत काम शुरू करिए, जाइए।
जो आज्ञा महाराज।
आपके मन में है क्या महाराज?
<laughs> अभी जान जाओगी पूर्वी, मेरे मन में तुम्हारे प्रति आदर बढ़ गया है।
<laughs>
मेरी अनुपस्थिति में तुम कितनी जागरूक हो।
षड्यंत्रकारी खोपड़ी खोजने में सफलता मिली क्या कपालदर्शी?
कुछ सफलता तो मिली है महाराज, पर नाम बताने से डर लगता है कि कहीं आप मेरी खोपड़ी ना उड़ा दें। वो बड़ा भयानक आदमी है। वो आपका पालतू कुत्ता सेनापति नहीं है। उस आदमी को आप मार नहीं सकेंगे। जो वो कहेगा करेंगे। वो बहुत शक्तिशाली है।
शीलभद्र तो नहीं?
शीलभद्र और षड्यंत्र असंभव महाराज। वो तो आपके लिए कभी भी प्राण न्यौछावर कर सकता है। आप जब चाहें परीक्षा लीजिए।
तो आपका इशारा पूर्वी की ओर तो नहीं?
महाराज, आपको किंचित भी संदेह हो तो कपालदर्शी के कुछ कहने से पहले आप मेरा सिर अपने हाथों से काट दें। आपके मन में संदेह है तो मैं जीना नहीं चाहती।
तो वो कौन है? कौन है वो कपालदर्शी?
मैंने अपनी बात कह दी, निर्णायक आप। समय अवश्य मेरी बात पर मोहर लगाएगा। मैं आज्ञा चाहता हूँ।
मृत्युंजय, मेरा मित्र और षड्यंत्रकारी। पूर्वी, यह संभव है, और यदि संभव भी है तो मैं कर भी क्या सकता हूं? मैं कुछ नहीं कर सकता। मैं असहाय हूं, एकदम असहाय। सेनापति हस्तीदंत, आप अकेले हैं या सेना लेकर आए हैं?
आप चिंतित ना हो महाराज, पूर्वांचल के सैनिकों की चिंता न करें, मैंने सावधानी बरती है।
सेनापति, मोर्चा आ रहा है, प्रजातंत्र का मोर्चा आ रहा है।
मोर्चा शांति और संयम से बढ़ रहा है महाराज।
ये हमारे लिए घातक है सेनापति, पथराव करो, और जब लोग उत्तेजित हो जाएं तो शांत करने का नाटक करो।
पर क्या वो मेरी बात मानेंगे महाराज?
मोर्चा पास आ गया है सेनापति। नरसंहार करो, निरपराधियों को मारो। <laughs> शाबाश हस्तीदंत, शाबाश।
क्या समाचार है अजयमित्र?
समाचार भयानक है आचार्य। KALJAYEE ने धर्मकेतु और सत्यकेतु को बंदी बना लिया है। सेनापति को आदेश दिए हैं कि हमारे दल के सभी निर्वाचित सदस्यों को बंदी बना लिया जाए। वह सभी बुद्धिजीवियों को समाप्त कर रहा है।
आचार्य, आचार्य, KALJAYEE ने नगर में आग लगवा दी है। उसके सैनिक नगर को जला रहे हैं, चौराहे पर स्त्रियों का बलात्कार कर रहे हैं। आचार्य, उसने चारों ओर जासूस भेजे हैं आपको पकड़ने के लिए। आचार्य।
KALJAYEE ने निर्वाचन का नाटक किया। मैंने तभी कहा था हमें इससे दूर रहना चाहिए था।
नहीं अजयमित्र, हमने ठीक किया। जनता अब निर्वाचन का स्वाद जान गई है। अपने अधिकार के लिए अब जनता कुछ भी करेगी। जनता अब KALJAYEE से सीधे संघर्ष कर रही है।
पता नहीं पूर्वी, पता नहीं सफल होगी या नहीं। मुझे तो डर है कहीं वह KALJAYEE के मोह में न फंस जाए।
नहीं मित्र, उसने KALJAYEE का विश्वास पाने के लिए प्रियजनों की हत्या की है। मृत्युंजय को अपने प्रेम वश में कर लिया है। फिर भी KALJAYEE को समाप्त करने के लिए कुछ हमें करना पड़ेगा।
तुम ठीक कहते हो। मैंने जो योजना बनाई है उसमें जनता का सहयोग होगा। त्याग, पीड़ा और रक्त से लिखा हुआ इतिहास ही स्थायी होता है। इससे प्रजातंत्र भी आएगा और चरित्र भी।
तो आचार्य, हम प्रस्तुत हैं।
रुकिए आचार्य। आचार्य, मुझे KALJAYEE की मृत्यु का रहस्य पता लग गया है। शीलभद्र, सारा काम तुम्हें करना है। आचार्य, मैंने योजना बनाई है। पहाड़ी के नीचे मोर्चा होगा, मध्यरात्रि को होगा, जो हम इस खिड़की से देखेंगे। शीलभद्र, ये लो मशाल, काम होते ही संकेत कर देना। और ये लो दो मुखौटे। हमारे स्वप्न पूरे हो रहे हैं आचार्य। जनता एक ऐसे प्रजातंत्र की नींव रख रही है जो अमर होगी।
एक अंधविश्वास दूर होगा।
हाँ
KALJAYEE अमर नहीं है, ये सिद्ध होगा। राजा सनातन है, अमर है। मृत्युंजय जैसा व्यक्ति सत्ता को अमृत पिला सकता है, ये भी एक अंधविश्वास है।
जी आचार्य,
उसे भी जनता जान जाएगी। मध्यरात्रि होने को है।
वो देखिए आचार्य, एक छाया पहाड़ी के शिखर पर पहुंच रही है। वो शीलभद्र ही तो है। हाँ, वो वस्त्र उतार रहा है। देखिए, उसने मुखौटा पहन लिया। अब वो मृत्युंजय लग रहा है। वो देखिए आचार्य,
वो देखो, वो देखो, शायद कालजयी आ रहा है।
सारा काम योजना अनुसार हो रहा है आचार्य। वो देखिए, कालजयी लड़खड़ा रहा है। शीलभद्र ने उसे गिरा दिया। <laughs> कालजयी मर रहा है। वो देखिए आचार्य, आचार्य वो देखिए, देखिए शीलभद्र उसे कंधे पर उठा कर ले जा रहा है। सनातन सत्ता का अंत हो गया। अरे ये क्या हुआ? चांद बादल में छिप गया। अब तो कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा आचार्य।
ये अंधेरा प्रपंच है पूर्वी, काश हम उस अमृत की मृत्यु अपनी आंखों से देख सकते।
हाँ, कहीं कहीं शीलभद्र अयशस्वी तो नहीं हुआ?
नहीं पूर्वी, देखो वो मशाल। शीलभद्र ने मृत्युंजय की भी हत्या कर दी। मैं बहुत प्रसन्न हूँ। आओ हम स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व की प्रतीक प्रतिमा से प्रार्थना करें कि वो हमारे लोकतंत्र को चिरायु करे।
मृत्युंजय,
महाराज,
जनता में अच्छी तरह प्रचार कर दिया है ना कि कालजयी जीवित है, उसका परम मित्र मृत्युंजय भी जीवित है।
घोषणा कर दी है महाराज। साथ ही ये भी कहा है कि कालजयी अमर है।
<laughs> मैं यही चाहता था। एक बार हम देवताओं की श्रेणी में बैठ जाएं तो विरोध का भय नहीं होता।
आरोप पत्र भेजकर आचार्य और पूर्वी को बुलाया जाए।
आचार्य, आपसे मैंने सहायता मांगी थी, शासन में हाथ बटाने का आग्रह किया था, पर खेद है आपको इस तरह लाना पड़ा। और आप महारानी, आप इस युग की सबसे भयावह महिला हैं। आपने जनता को भड़काया है, राजद्रोह किया है, अशांति फैलाई है। वैद्यराज, हमारे देश में इसकी क्या सजा है?
प्राणदंड महाराज। हमारे पास संजीवनी है, ये जानकर आपने ये हिम्मत कैसे की? इस महिला ने अपने रूप के पाश में हम दोनों को फांस कर हमें मारने का षड्यंत्र किया है। इसे क्या दंड देंगे महाराज?
इसके प्रत्येक अंग को अलग किया जाए।
महाराज, आपका स्वप्न महल चूर हो गया। 10,000 मजदूर इसी तरफ आ रहे हैं। सेनापति ने आपके विरोध में सेना को भड़काया है।
क्या मेरा सेनापति मेरे विरुद्ध?
वही तो षड्यंत्रकारी खोपड़ी है कालजयी।
अच्छा, अच्छा, तो तुम ही कपालदर्शी थे। हाँ
हाँ, तुम्हारी मृत्यु के समाचार फैलाते ही सेनापति गद्दी पर बैठने की सोचने लगा था।
हाँ,
तुमने उसका स्वप्न तोड़ा है।
मुझे बचाओ, वो मुझे मार डालेगा। नहीं नहीं, मैं सनातन हूं, मैं गद्दी नहीं छोड़ूंगा, नहीं छोड़ूंगा।
अब तुम बच नहीं सकते, अब तुम नहीं बच सकते।
पूर्वी, क्या कर रही हो?
ये ले।
मृत्युंजय की तलवार से क्या तुम कर रही हो? क्या? अरे ये क्या, मार डाला कालजयी को है?
मैं कालजयी, मैं राजा था, सनातन हूं। अब दूसरा राजा आ रहा है, हस्तीदंत। हाँ, राजा अमर है, अमर है राजा।
मर गया।
लेकिन मरा कैसे? वो तो अमर था। मृत्युंजय, तुम्हारी संजीवनी का क्या हुआ मृत्युंजय?
आचार्य, ना मैं अमर हूं, ना अमृत दे सकता हूं। अमृत की बात एक माया जाल है। राजा कभी नहीं मरता, उसका शरीर मरता है। राज सत्ता के बनाए रखने वाले स्वार्थी तत्व उसे अमृत पिलाते हैं। सावधान, जनता की प्रताड़ना करने वालों को ध्यान से देखो, कोटि कोटि नेत्रों से देखो, कोटि कोटि कानों से सुनो, कहीं कोई कालजयी कोई मुखौटा लिए खड़ा तो नहीं है। तुम्हारे जनतंत्र की सुनहरी प्रभात को प्रणाम, प्रणाम।
अभी आप सुन रहे थे नाटक कालजयी। मूल लेखक शंकर शेष, रेडियो नाट्य रूपांतर किया था सुधा शेष ने। इस नाटक का भूमिका अनुसार पात्र परिचय इस प्रकार है। कालजयी राधाकृष्ण दत्त, मृत्युंजय अथर नवाज, आचार्य और कपालदर्शी अजय कश्मीरी, शीलभद्र और हस्तिदंत महेश शर्मा, अजय मित्र और द्वारपाल राजीव रंजन वर्मा, पूर्वी बिनु कलसी। प्रस्तुति सहयोग विनायक दिवेकर का था और प्रस्तुति tanuja kande की। ये नाटक आकाशवाणी मुंबई की भेंट थी।